नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रसाद जादव, आपका स्वागत करता हूँ एक और वीडियो में। और आज हम लोग देखने वाले हैं किस प्रकार हम लोग वायरिंग कर सकते हैं SUBMERSABLE पंप की। इस वीडियो को हम लोग दिखाएंगे एक टेक्समो के 2 एचपी के SUBMERSABLE पंप को कैसे हमने वायरिंग की थी। नॉर्मल वायरिंग हम लोग जब करते हैं तो इसको वाटर प्रूफिंग करना बहुत जरूरी होता है। सादा टेप अगर हम लोग लगा देंगे तो उससे क्या हो सकता है, पानी के अंदर जो करंट है वो अंदर घुस सकता है। तो इसलिए आपको SUBMERSABLE पंप की वायरिंग करनी जाननी बहुत जरूरत है, जिसके लिए इस्तेमाल होता है एक वाटरप्रूफ टेप, जिसको कई सारे नाम होते हैं, राजा रानी टेप और भी बहुत सारे नाम से वो जाना जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आपने हमारे channel को Subscribe नहीं किया तो पहले प्लीज Subscribe कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कीजिएगा। So without wasting any time let's get started.
तो जैसे कि हम लोग देख रहे हैं, ये टेक्समो का SUBMERSABLE पंप है दो एचपी का। इसका इस्तेमाल ज़्यादा करके वेल में होता है या फिर आपकी जो नीचे की टैंक है, वाटर टैंक, उसमें इसका इस्तेमाल करते हैं। इसको हम लोग बिल्डिंग की वाटर टैंक में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले कैसे हम लोग टेप लगा सकते हैं, वाटरप्रूफ टेप यानी कि SUBMERSABLE पंप को जो जॉइंट होता है, इलेक्ट्रिकल जॉइंट, उसको कैसे किया जाता है। उसके लिए स्पेशल टेप आता है, इसे कई नाम से बोला जाता है, राजा रानी टेप या वाटरप्रूफ टेप। ये इलेक्ट्रिकल टेप है पूरी तरह से। और आज हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग एक जॉइंट बना सकते हैं जो सबमर्सिबल यानी कि पानी के अंदर भी इलेक्ट्रिसिटी को नहीं छोड़ता। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इन्होंने जो है वायर को जॉइंट कर लिया है और ऊपर से जो है इंसुलेशन टेप जो होता है, सादा टेप, वो लगाया है। अभी उसके ऊपर ये लगा रहे हैं वो वाटर प्रूफिंग इंसुलेशन टेप, जिसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव कवर होता है, उसको निकाल के ये बिल्कुल रबर का जैसा होता है जो हम लोग यूज़ करते हैं SUBMERSABLE water प्रूफिंग के लिए, जो इलेक्ट्रिकल जॉइंट्स होता है उसके लिए।
सब।
और देख सकते हैं उसको पूरी तरह से जो वो टेप है उसके ऊपर लगाया जा रहा है। और इससे क्या होता है, जो इलेक्ट्रिकल जॉइंट्स है वो प्रॉपरली हो जाते हैं और ये पूरी तरह से वाटर प्रूफ होता है, इसके अंदर पानी घुसने की कोई गुंजाइश नहीं होती है। और उसके ऊपर एक और लेयर आता है इंसुलेशन टेप का, ताकि जो टेप लगाया है वो निकले नहीं और परमानेंटली फिक्स हो जाए। कई लोग इसे डायरेक्टली भी लगाते हैं वायर के ऊपर, लेकिन ये ऐसे जॉइंट करना ज़्यादा सक्सेसफुल रहता है। इसी प्रकार तीनों वायर्स का जॉइंट जो है वो सिमिलर कलर के वायर्स के साथ किया जा रहा है और सिमिलर जॉइंट जो है करने के बाद में उसके ऊपर से दोबारा से टेप लगाया जाएगा। ये तीनों वायर के लिए सेम प्रोसीजर है और ये करना बहुत ज़रूरी है ताकि जब हम लोग ये वायर पानी के अंदर छोड़ेंगे तो आप सोच रहे होंगे कि हम लोग सिर्फ सादा टेप क्यों नहीं लगा देते, क्योंकि सादा टेप लगाना जो है वो सेफ़ नहीं होता है, because वो अंडर वाटर जो है ये आपको हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन कभी नहीं दे सकता।
तो ये जॉइंट होने के बाद कुछ इस तरह दिखता है। और ये जो है इसका स्टार्टर है पंप का, और ये टेक्समो कंपनी का स्टार्टर है जो पंप के साथ में नहीं आता है, हमें सेपरेट से ख़रीदना पड़ता है। और टेक्समो के पंप बहुत ही हैवी होते हैं, जाने जाते हैं। और हम लोग अभी देख रहे हैं कि इस टेक्समो के पंप को हम लोग अंडर वाटर जो अंडरग्राउंड जो वाटर टैंक है उसके अंदर डाल रहे हैं। और ये काफ़ी बड़ा है तो काफ़ी दिक्कतों का सामना करने पड़ते हैं इसे इंस्टॉल करते वक्त। ये पंप जो है इसका जो इंस्टॉलेशन करते वक्त इसे रोप से बांधा जाता है। ये रोप जो है ये water proof रोप होता है जो पंप के साथ में आता है। अगर नहीं आता है तो हम लोग इसे ख़रीद भी सकते हैं, जो पंप डीलर उनके पास में ये रोप होता है। ये नायलॉन का रोप होता है और ये बहुत ही एसेंशियल होता है बिकॉज़ इस पंप को निकालने के लिए इस रस्सी का इस्तेमाल किया जाता है जब भी आपको पंप को बाहर निकालना हो मेंटेनेंस के लिए। और इस पंप को डालते उसको टेढ़ा करके डालना पड़ा क्योंकि जो डोर था वो काफ़ी बड़ा था। तो अभी इसे हम लोग इंस्टॉल करेंगे और इसका प्लम्बिंग एक्टिविटी होगा।